और जो लेफ्टिनेंट थे बत्रा, लेकिन तोलोलिंग के ऊपर उनको कैप्टन बनाया।
हाँ। अच्छा।
दो स्टार और लगा, एक स्टार और लगाया उनको और कैप्टन बना दिया वहाँ पे ही, वहीं पे।
हम्म। वहीं पे हाँ।
और कैप्टन बना करके उनको
क्योंकि पीछे से एक बूथ शायद कैप्चर करते हुए चले गए थे तो इस वजह से उन्हें कैप्टन बना दिया गया था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
सेवेंटी नाइन में सेना में गए थे और सीधे आपकी पोस्टिंग वहीं पे थी जम्मू कश्मीर में।
नहीं नहीं, पहले तो नागालैंड में पोस्टिंग थी, उसके बाद जगह जगह पे हर दो ढाई साल में पोस्टिंग होती रहती है।
अच्छा। हम्म हम्म।
फिर जयपुर में, फिर नागालैंड में, फिर उसके बाद श्रीनगर में, फिर दोबारा कच्छ भुज में, गुजरात में, उसके बाद फिर श्रीनगर में।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। जब कारगिल
जब लास्ट टाइम पे ये काम हुआ तो उस टाइम हम जैक सेंटर में थे,
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
बास्केटबॉल टीम में।
हम्म हम्म।
तो सेंटर टीम में रहे हम दस साल जबलपुर में।
अच्छा।
तो जब ये कारगिल वाला जो किस्सा हुआ तो उस टाइम हमारी पलटन एडवांस पार्टी इधर शाहजहाँपुर आ चुकी थी, शाहजहाँपुर में श्रीनगर से।
शाहजहाँपुर में। ठीक है।
तो उसके बाद जब ये कारगिल वाला हो गया तो पलटन को वापस बुला लिया गया।
हाँ।
पलटन तो वहीं थी, लेकिन जो आगे एडवांस पार्टी गई हुई थी उसको भी वापस बुलाया उन्होंने कि कहा जब तक ये लड़ाई का जो चल रहा है ये जब तक ख़त्म नहीं होता तो पलटन यहीं रहेगी।
हम्म अच्छा अच्छा। अच्छा।
तो हमारे जितने भी बंदे बाहर थे उनको सबको बुला लिया गया।
हम्म हम्म।
तो हमें भी वहाँ से जबलपुर से डिस्पैच किया उसी टाइम। जम्मू आए, जम्मू से सीधा हमें बाई एयर उठाया और द्रास में पहुँचा दिया।
सीधे वहीं पे।
तो द्रास पे हमारी दो तीन दिन क्लाइमेट हुआ, उसके बाद ब्रीफिंग वगैरह हुई और सीधा तोलोलिंग के ऊपर, क्योंकि सेकंड राजपूत ने वहाँ पे वो पोस्ट कैप्चर कर रखा था उसी दिन।
हम्म। अच्छा।
तो दूसरे दिन हमें हुक्म मिला कि तोलोलिंग के ऊपर जा कर के आप कब्जा कीजिए, तो सेकंड राज रिफ को आपने रिलीफ करना है वहाँ से।
हम्म। हम्म
तो उसको हमने वहाँ पे जाके रिलीफ किया। फिर हमें नेक्स्ट टास्क मिला कि आपको जो ये पा एक नज़दीक की बम्प पॉइंट था उसको कैप्चर करना है और उसके बाद फाइव वन फोर जीरो पे रात को अटैक है आपका।
हम्म। हम्म।
तो दो पर कंपनियाँ डिटेल कर दी गई, एक डेल्टा कंपनी, एक ब्रेवो कंपनी।
अच्छा अच्छा।
तो ब्रेवो कंपनी के कंपनी कमांडर नए थे लेफ्टिनेंट जुमाल, और जो लेफ्टिनेंट थे बत्रा, लेकिन तोलोलिंग के ऊपर उनको कैप्टन बनाया।
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा।
दो स्टार और लगाया, एक स्टार और लगाया उनको और कैप्टन बना दिया वहाँ पे ही, वहीं पे।
हम्म। वहीं पे हाँ।
और कैप्टन बना करके उनको
क्योंकि पीछे से एक बूथ शायद कैप्चर करते हुए चले गए थे तो इस वजह से उन्हें कैप्टन बना दिया गया था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
तो वहाँ से फिर रात को मूवमेंट हो गई ऊपर की फाइव वन फोर जीरो की।
हम्म।
ब्रेवो कंपनी थी लीडिंग कंपनी, और लीडिंग सेक्शन में हम लोग थे।
हम्म। अच्छा।
तो हमारे साथ जुमाल साहब थे लेफ्टिनेंट, जो थर्टीन जैक के तो नहीं थे, वो ऑर्डिनेंस के थे, लेकिन कुछ टेम्परेरी हमारी यूनिट में रेजिमेंट में उनको डाला जाता है पाँच छः महीने के लिए कि इन्फेंट्री यूनिट क्या होती है, ताकि वो जान सकें, और जो भी उनको फिर वर्क करना होता तो वो इन्फेंट्री का माहौल देख करके ऑपरेट करते हैं फिर बाद में।
हाँ, ठीक है ठीक है। हम्म। अच्छा जी सर। जी जी सर।
तो वो चीज़ें उनको सीखनी होती है पाँच छः महीने।
हम्म।
तो वो थे हमारे कंपनी कमांडर।
जैसे हम लोग रात को मार्च किया ऊपर पोस्ट के लिए, बीच में फायरिंग वायरिंग तो लगातार चला हुआ था रात को।
हम्म।
हमारी पहले सेलिंग हुई उस पोस्ट के ऊपर फाइव वन फोर ज़ीरो के ऊपर।
जी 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 जी।
जैसे सेलिंग का ऑर्डर ख़त्म हुआ तो हमको फिर वो कैप्चर करना था।
जी।
तो जैसे हम लोगों ने चढ़ाई चढ़ी, ऊपर जाके कैप्चर करने का एरिया जब आया वहाँ पे, तो उनको पता लग गया कि अभी उनकी फ़ौज ऊपर आ चुकी है।
हम्म। आ चुकी है।
तो उन्होंने फिर सेलिंग कर दी वहाँ से।
स्टार्ट कर दी।
तो कुछ लोगों को लग गई, कईयों को कुछ चोटें वोटें आई, तो वो जो एक बम ब्लास्ट हुआ उसमें से कोई स्प्लेंडर एक निकल के लग गया, हाँ इस पे लग गया।
हम्म। आपके हाथों पे आके लग गया।
तो जैसे मोमेंट आप ऊपर को हुई तो ऐसा लगा कि इसके आगे कुछ नहीं है।
तो तो लगते ही खत्म हो गया ये मतलब पूरा मतलब सुन्न हो गया।
नहीं नहीं, जो बड़ा स्नो कोट वगैरह था ना, उसमें वो लटका रहा, अलग नहीं हुआ अभी, लेकिन यहाँ से डिस्कनेक्ट हो गया।
हाँ हाँ। हाँ। आपको मतलब फील नहीं हो रहा था।
हाँ पता नहीं चला ना, जब हाथ ऊपर हुआ तो ऐसा लगा कि इसके आगे कुछ नहीं है, ऐसा महसूस हुआ, बाकी कुछ नहीं हुआ उस टाइम।
कुछ नहीं है। हाँ हाँ।
तो ऐसा मैंने दूसरे लड़के को बोला, यार मेरे को बाजू में लग गई है।
हम्म हम्म।
तो जब देखा ऐसे हाथ मार के तो वो पीछे हट गया था, हाँ हट गया था पीछे।
पीछे लटका हुआ बिल्कुल। हाँ
तब थोड़ा पता लगा कि ये तो कट गया।
हाँ।
फिर उन लड़कों ने भी थोड़ा इंजेक्शन वगैरह होते हैं कि थोड़ा वार्म अप शरीर को करने के लिए, तो वो इंजेक्शन वगैरह दिए लड़कों ने।
पेन रिलीफ के लिए। हाँ।
फिर वहाँ कंपनी कमांडर को मैसेज दिया कि सर ऐसे ऐसे बंदे को लग गई है।
कि ऐसा हुआ है। हम्म हम्म।
तो उन्होंने बोला अभी क्या किया जाएगा, नीचे रिलीफ करना है तो कैसे करना, अभी तो बहुत मुश्किल है नीचे पहुंचाना।
हाँ हाँ।
तो उस टाइम डेढ़ बजे का रात का टाइम था,
जी। रात के डेढ़ बजे ये हुआ।
हाँ रात का डेढ़ बजे। तो कहा भी अभी आप पीछे चल सकते हैं थोड़ा बहुत, तो निकलिए, अभी दिन हो जाएगा, लाइट हो जाएगी तो मूवमेंट नहीं कर पाएंगे।
तो पूरी पूरी टीम वापस पीछे निकली या सिर्फ आप अकेले?
नहीं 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 नहीं, सिर्फ सिंगल को बोला कि आपको वापस जाना है, एक आदमी, नहीं नहीं, एक आदमी आपको साथ देंगे, और एक आदमी साथ में दे के उसको एक डंडा लेकर के डंडे में रस्सी से लपेट दिया गया, ताकि मूवमेंट जो है वो दर्द वाली ना रहे, थोड़ा पकड़ के यानी कि डंडे से बांध दिया उसको अच्छी तरह।
तो ऐसे हालत में आप अकेले चल पड़े? साथ में होगा ना कोई? अच्छा। जी। ना रहे। बट वो दर्द कैसा था उस समय जो वो दर्द?
हाँ दर्द तो पता ही नहीं चले दर्द का तो, क्योंकि ठंड इतनी बर्फ़ पूरी गिरी हुई है तो पूरा ठंडा हो गया है सब कुछ, तो पता नहीं चले उसमें ठंड में, तो बिल्कुल सुन टाइप ही हो गया ना ये।
हाँ। अच्छा। सुन्न हो गया था बिल्कुल।
और ब्लड वगैरह जो था वो बह रहा था, वो उन्होंने यहाँ से कस के बांध दिया इसको पूरा, ताकि ब्लड ना बहे, बाकी तो चलो हो जाएगा लेकिन ब्लड नहीं निकलना चाहिए।
बांध दिया था। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
ब्लड को बंद कर दिया यहाँ से बांध के ना, उस टाइम बंदे थे साथ में।
तो उन्होंने बंद कर दिया।
हाँ तो उसके बाद जैसे ही थोड़ा बहुत मूवमेंट किया नीचे को आने के लिए रात को, क्योंकि दिन लाइट होने पर तो मूवमेंट नहीं कर पाते क्योंकि सामने से फायरिंग हो रहा था लगातार।
हम्म जी जी।
तो फिर चलते गए, जितना चले जल पाए तो कम से कम सौ डेढ़ सौ मीटर नीचे आ गए पहाड़ी से, और फिर लाइट हो गया।
हम्म अच्छा। हम्म।
लाइट हो गया तो वहीं रुकना पड़ गया। तो लाइट में तो मूवमेंट कर नहीं पाते हैं क्योंकि सामने से दिखता है।
नहीं कर पाते।
फिर दो चार पत्थर देखे कहीं, उस पत्थरों की आड़ में बैठ गए, तो बैठे रहे पूरा दिन, पूरा दिन।
छिपे तो फिर पूरे दिन फिर शाम में फिर रात में निकलना
और जब फिर जब पूरा दिन बैठे रहे तो फिर पेन बढ़ गया।
स्टार्ट हो गया।
हाँ फिर मतलब ये पूरा ऐसे ही ऐसे लगे कि कुछ है ही नहीं इसमें, बिल्कुल सुन टाइप हो गया फिर।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो फिर अभी रात हुई जैसे ही तो पीछे से डॉक्टर थे अपने तो डॉक्टर साहब पहुँचे वहाँ पे उन्होंने एक दो इंजेक्शन वगैरह लगाए तो उसमें शरीर थोड़ा वार्म अप किया उन्होंने कि अभी आप थोड़ा मूवमेंट करो पीछे।
हम्म, हम्म, साथ में। और लगा है। हम्म।
बहुत पीछे जाना पड़ेगा स्ट्रेचर पे आपको उठा नहीं पाएँगे क्योंकि चार आदमी उस रास्ते पे चल नहीं सकते तो स्ट्रेचर पे आपको उठा नहीं पाएँगे तो चलना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म, चलना खुद ही से।
चल जितना चलेंगे चल पड़ेंगे। फिर वैसे चलते चलते थोड़ा पीछे आ गए।
चल पड़ेंगे। हम्म।
पीछे फिर जो रात रात में चला वो ही चला यानी कि को तीन सौ मीटर चला हुआ पूरे दिन में ये रात में उससे ज़्यादा नहीं चल पाया।
हम्म पूरे रात में।
तीन सौ मीटर क्योंकि ऑक्सीजन की कमी और बर्फ़ ये वो चलना बहुत ज़्यादा और पूरी पेन साथ में फिर हाँ हाइट तो five one four zero point यानी कि पाँच हज़ार के समथिंग ऊपर कुछ ऐसा होगा।
हाँ हाँ तीन सौ मीटर। थकान भी होती है बहुत मुश्किल होता है। हाइट हाइट कितनी थी? पाँच हज़ार पे थे आप लोग।
इतना तो मुझे भी नॉलेज नहीं है कि कितना था लेकिन वो अगर पॉइंट रखा है उन्होंने तो शायद उस पॉइंट को उसी रेंज से रखते होंगे।
हाँ मे, मेरे हिसाब से अ, जो ये है लेह वाला एरिया तो मेरे दस हज़ार से ऊपर होगा सर वो बारह बारह हज़ार से ऊपर हाइट होगी।
हाँ उस उस ओवरऑल तो ऊंचा ही है वो लेकिन उस स्थल से जो ऊपर की हाइट वो उन्होंने दी हुई थी।
हाँ हाँ वो तो हाँ हाँ वही वाली हाइट।
हाँ तो फिर दूसरे दिन दूसरे दिन फिर वहीं बैठ गए दिन को पूरा दिन।
हम्म हम्म।
फिर तोलोलिंग के ऊपर तीसरे दिन जो है एक एयर जहाज़ का वो बना दिया थोड़ा सा कि हेलीकॉप्टर उतर सके जो हमारी कैजुअलिटी उनको ले जा सके पीछे।
हाँ हम्म। हम्म हम्म हम्म,
तो एक दो डेड केस भी थे हमारी यूनिट के। तो सबको इकट्ठा किया और इस हेलीकॉप्टर में दिन को यानी कि तोलोलिंग जो था हमारा बम्प था उसके पीछे थोड़ा पर्दा था सामने से तो वहाँ पर जगह बनाई हेलीकॉप्टर को उतरने के लिए और वहाँ जो भी हमारी मूवमेंट होती थी कुछ किसी जो जाना आना लेना देना वो वहाँ से हो, हो जा रहा था मतलब।
उसमें रखा हम्म हम्म, उतरने के लिए। तो वहीं से करते थे ताकि दिखे ना किसी को बिल्कुल।
वो हुआ भी पहली बार ही वहाँ से उससे पहले वहाँ है हाँ वहाँ आ नहीं सकता था ऐसे क्योंकि सामने से वो फायरिंग करते थे।
अच्छा उससे पहले नहीं था वो एट इंस्टेंट वहाँ पे बनाया गया उस। हम्म हम्म हम्म
तो वो उसी टाइम बनाया गया अल्टरनेटिव फटाफट यानी कि कुछ कैजुअलिटी को नीचे ले जाने के लिए।
हम्म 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 हम्म
तो वो कार्रवाई हुई उसके बाद उठाया हमको और नीचे फिर द्रास में ले आए।
हम्म, हम्म,
द्रास में हॉस्पिटल रहे रात को। तो रात को उन्होंने पूरा ज़ोर लगा लिया लेकिन ग्लूकोज नहीं लग पाया क्योंकि हर नस जो थी दब गई थी तो ग्लूकोज तो लगा नहीं।
अच्छा। अच्छा। हम्म
फिर उन्होंने बोला भी इमीडिएटली श्रीनगर भेजना होगा।
हम्म हम्म।
तो सुबह होते ही साढ़े सात बजे बाई एयर हमको सीधा श्रीनगर श्रीनगर फिर उन्होंने काट पीट के जो कुछ करना था ऑपरेशन वगैरह कर दिया।
तो बाई एयर आपको फिर श्रीनगर। हम्म हम्म।
तो दो दिन रहे वहाँ वहाँ से फिर उठाया दिल्ली।
फिर दिल्ली आपको।
दिल्ली रहे दो दिन फिर बोला और आपको तो पूना इसका जो भी सिस्टम है पूना लगेगा तो आप पूना जाएँगे भी।
हम्म हम्म
दो तीन दिन रहे वहाँ दिल्ली से फिर पूना चले गए। फिर पूना रहे एक महीना फिर वहाँ पे ये बाजू जो लगाते हैं फौज के वो लगाया गया।
हम्म अच्छा।
पूरा उसका नाप तोल ये करके वो लगा और उसके बाद हम लोग
हम्म हम्म हम्म। तो वो हैंड यूज़ करते थे आप जो लगा?
हाँ वो तो जो आर्मी का था जो अपना इंडियन है वो तो मैंने इस्तेमाल नहीं किया।
हम्म हम्म।
वो तो ऐसे रखा है बॉक्स में वो थोड़ा वेट है उसका। लेकिन उस टाइम सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमें ये मदद की कि जो बाहर का है जर्मन का हैंड है मुंबई में जो अपना ये महालक्ष्मी में एक बाहर का है, जर्मन के हैं वो वो ब्रांच में और बनाते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक हैंड।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म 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 हम्म, हाँ।
तो गवर्नमेंट में वो हमें अलाउ किया, तो फिर हम जाए चले गए नेवी हॉस्पिटल में बम्बई में, वहाँ रहे दस पंद्रह दिन।
हम्म,
फिर उन्होंने हमारा पूरा नाप वगैरह लेने के लिए हमें भेजते थे उनकी जहाँ वो ब्रांच है। फिर वो सब कुछ उन्होंने किया, पूरा स्किन वगैरह मिला करके सब कुछ, और फिर वो हैंड बना करके हमें दिया।
अच्छा अच्छा। सारा कुछ बना।
वो बहुत हल्का है और इलेक्ट्रॉनिक है, वो थोड़ा हाँ सब कुछ करता है वो।
तो वर्किंग है सारा कुछ, तो उसे यूज़ करते भी भी?
हाँ हाँ, अभी ये स्कूटर वगैरह मैं चलाता हूँ, उससे ऊपर खड़ा किया वो स्कूटर वगैरह लेके जाना इधर उधर तो उसमें है, लेकिन उसकी मूवमेंट जो है वो नहीं मैं करता हूँ, करवाता हूँ, यानी कि बैटरी वगैरह नहीं लगाता हूँ, क्योंकि उसको सिर्फ ऐसे ही पकड़ने के लिए ही है वो।
अच्छा, उसी से चलाना। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। नॉर्मल बस पकड़ पकड़ने के लिए पकड़ने के लिए इस्तेमाल में कर, लाते हैं इसको।
जो एक्चुअली जिसका ये एल्बो है ना, वो उसके लिए सही है, जिसका एल्बो नहीं है ना उसके लिए वो मिस यूज़ है, कोई फ़ायदा नहीं इतना पैसे लगाने का।
हम्म हम्म। हाँ एल्बो नहीं, वो थोड़ा मुश्किल है हाँ।
बहुत कीमती था उस टाइम ही, साढ़े छः सात लाख का था, लेकिन अभी उसका एक कवर ख़राब हो गया था, वो मैं लगवाने गया था तो उसने तेरह लाख रुपए कीमत बताई बम्बई में अभी उस हैंड की।
हम्म हम्म। बिल्कुल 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 बिल्कुल। अभी बताइए। हम्म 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 हम्म
तो हमारे लिए तो वो उतना सक्सेस नहीं है, लेकिन मतलब हल्का है, हम डाल के कहीं जाते हैं गेस्ट वेस्ट इधर उधर तो पे पता नहीं चलता है।
हम्म। और जैसे तो चलते हैं। <laughs>
और बनाया भी उन्होंने इस तरीके से, आप कई आदमी को तो पता नहीं चलता है, ये पूरे नाखून, ये पूरा झुरियाँ, ये पूरे स्किन मिलाया उन्होंने और पूरा सब कुछ सेम।
पर कि नकली है। हर एक चीज़। बिल्कुल हूबहू बनाया है वैसा ही।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा चलिए, और जो हमने सुना कि अ, अ, जो बॉर्डर मूवी थी उसमें भी आपका रोल दर्शाया गया उसमें, एलओसी में, तो आपका रोल किसने किया था उसमें?
हाँ एल ओ सी में। हाँ जी हाँ जी। ये अभी नाम तो मुझे भी नहीं पता किसने किया है।
सुनील शेट्टी बता रहे थे जैसे कि शायद सुनील शेट्टी ने किया था।
हाँ, ये इसका रोल किया था बास्केटबॉल के टीम मैं सर्विस टीम का बास्केटबॉल का रहा हूँ, तो उसके बारे में उन्होंने थोड़ा सा इंट्रोड्यूस किया है कि थर्टीन जे के एक्स हवलदार mehar singh जो हैं वो बास्केटबॉल के एक अच्छे प्लेयर थे और उन्होंने लड़ाई में भी बहुत अच्छा योगदान दिया।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
कुछ ऐसे दो चार शब्द उन्होंने मेरे बारे में भी बोले हैं उसमें।
अच्छा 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 अच्छा।
ठीक।
ठीक है ठीक है, ये तो अच्छा है।
हाँ।
चलिए सर, और अ, बाकी अ, वहाँ तो जो भी थी अ, कारगिल पर लड़ाई, और बत्रा जी से मुलाकात हुई थी आपकी कभी उसमें?
नहीं, बत्रा जी से है उसी टाइम जिस टाइम हमारी ब्रीफिंग हुई रात को, उसी टाइम उनसे मुलाकात हुई है फर्स्ट बार, क्योंकि वो जब आए थे तो हम तो सेंटर में थे और उन्हें आए हुए अभी दो तीन ही महीने हुए थे पलटन में, और हाँ बिल्कुल नए थे दोनों ही वो।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म हम्म, वो नए ही नए गए थे अभी तो, अभी नए थे वो।
हमारी तो उनकी मुलाकात भी नहीं थी, हमने उनको देखा भी नहीं था। वहीं तोलोलिंग पे ऊपर जो उनकी ब्रीफिंग हुई कि हमने कहाँ जाना है कैसे जाना है, उसी सामने हमने उनका फेस देखा है और उनकी साथ बातचीत हुई है।
हम्म हम्म।
और ये मुलाकात हुई है कि आप बास्केटबॉल के बहुत अच्छे प्लेयर हैं, हमने सुना है यूनिट वाले, यूनिट वालों से।
हाँ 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 हाँ।
तो ऐसे बस
तभी आपने यहाँ, तभी आपने बास्केटबॉल का निर्माण भी कराया यहाँ पे।
हाँ, यहाँ आके फिर हमारी यही लगन रही कि गांव में कुछ किया जाए, क्योंकि बच्चे देखते हैं ऐसे ही घूमते हैं, शाम को जाते हैं ऊंची ऊंची टेकरियों पे बैठ के गप्पे शप्पे मारना।
तो अभी हम्म हम्म हम्म। तो आप ट्रेनिंग भी देते हैं बच्चों को यहाँ पे बास्केटबॉल की क्या होती है?
बिल्कुल बिल्कुल हाँ, बास्केटबॉल के बिल्कुल।
बिल्कुल।
अभी हमने राज्य स्तर पर टूर्नामेंट करवाया, यहीं पे।
तो आपके यहीं पे या यहीं पे?
हाँ तो अभी फ़र्स्ट प्राइज़ रखा था ग्यारह हज़ार रुपये, सेकंड सात हज़ार रुपये।
अच्छा। हम्म।
तो ये धूमल साहब जी के नेतृत्व में हमने यहाँ पे टूर्नामेंट करवाया।
अच्छा, तो ये आपका जो ये क्षेत्र है फिर ये इसमें कितनी बार विनर रहा आपकी जो यहाँ के बच्चे हैं?
जो यहाँ के नहीं, अभी कुछ नहीं।
अभी नहीं, अभी सीख रहे हैं इनिशियल लेवल पे।
हाँ अभी तो सिर्फ़ सिखलाई में काम है, बच्चे बहुत अभी हाँ गहराई में, बिल्कुल हाँ बिल्कुल आने वाले समय में कुछ करें, क्योंकि बास्केटबॉल गेम एक ऐसी है, इसके लिए थोड़ा टाइम चाहिए।
हाँ नहीं, लेकिन लेकिन ये है कि डेडिकेशन के साथ लगे हुए हैं आप, जिस हिसाब से इन्हें प्रशिक्षण दे रहे हैं। टाइम चाहिए, धीरे धीरे जेल होना पड़ता है।
इसमें बहुत से ऐसे मोमेंट होते हैं जिनमें तो जो वो और जो बाहर से आए थे ना, वो भी कोई स्पोर्ट्समैन थोड़ी है, वो ये बच्चे, वो सब एक्स सर्विस मैन आए थे।
बिल्कुल बिल्कुल। और वो तो पहले से खेल रहे हैं। <laughs> अच्छा।
बच्चों की टीम एक ही आई थी पालमपुर से, अच्छी टीम बनाई उन्होंने स्कूल वालों ने किसी ने, वो टीम थी बच्चों की।
अच्छा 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 अच्छा। हाँ हाँ।
बाकी तो सब टूर्नामेंट के लिए आ गए बाहर से, मतलब अच्छे अच्छे वो किसी फौजी फौजी को पकड़ा, किसी को रिटायरमेंट को, किसी को स्पोर्ट्समैन को, तो वो टूर्नामेंट फिर उसमें सबने हिस्सा लिया।
जितने खेलने वाले हैं। अच्छा, वैसे वैसे आए थे। चलिए ठीक है, आपने जो शुरुआत की है तो फिर बिल्कुल बिल्कुल ये आने वाले समय में अच्छी टीम निकल निकल के आएगी सामने यहाँ पे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आने वाले समय में बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है सर, तो अच्छा लगा आपसे बातचीत करके और आपने जो जानकारी दी, हमारा सौभाग्य है कि आपसे मिले हम।
ठीक ठीक। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।